Hello guys once again welcome back to your own YouTube channel. तो आज हम और एक टॉपिक करने जा रहे हैं uh, जो कि हमारे SCIENCE सेक्शन के होंगे। uh, हाँ, आज से हम जो SCIENCE का सेक्शन है वो करने जा रहे हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है हमें आज uh, जो आज हम करने जा रहे हैं वो है हमारा INVENTION AND INVENTORS। तो ये पहला टॉपिक रहेगा। इससे पहले हमने अकाउंटिंग का सेक्शन कंप्लीट किया है, उसके बाद हमने general knowledge with special reference to J and K वो सेक्शन कंप्लीट किया है एंड लास्ट में हमने कंप्यूटर का सेक्शन कंप्लीट किया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो वो आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है INVENTION AND INVENTOR। तो ये हमारा बायो का इसमें से है, बायो में से जो INVENTION और INVENTORS हैं वो कर, आ, करेंगे आज के इस वीडियो में। जो हमारा फिज़िक्स का दिया गया है वो अलग से उसका फिज़िक्स का जो INVENTION AND INVENTORS होगा वो अलग से वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। तो सबसे पहले हमें विटामिन, विटामिन्स, तो सब लोगों को मालूम होगा कि विटामिन्स बहुत ही ज़रूरी रहता है हमारे लिए, हमारे बॉडी, बॉडी में विटामिन्स की बहुत ही ज़रूरत रहता है। तो विटामिन्स को किसने इन्वेंट किया था? तो इसको इन्वेंट किया था आपका एफ जी हॉपकिंस के द्वारा डिस्कवर किया गया था इसको, ठीक है। तो एफ जी हॉपकिंस के द्वारा आपका जो विटामिन है इसको डिस्कवर किया गया था। और जो टर्म विटामिन है, जो लफ्ज़ विटामिन है वो कहाँ से डिराइव हुआ है? वोट विटामिना से डिराइव किया गया है, लिया गया है। और ये जो टर्म विटामिन है ये क्वाइन किसने किया था? एक पॉलिश बायोकेमिस्ट था कैसमिर फंक, इसके द्वारा ये टर्म विटामिन का इस्तेमाल किया गया था, विटामिन को यूज़ किया गया था, इस इन्होंने ये टर्म दिया गया था, ठीक है, 1912 में, ठीक है, विटामिन्स को। And vitamins one of the several substance होता है, जो विटामिन होता है that are found in certain type of foods, जो ज़्यादातर हमारे uh, बहुत सारे uh, खाने की जो चीज़ें होते हैं फूड्स उसमें पाए जाते हैं ये vitamins, and that are important for growth and good health. और जो कि ये इम्पोर्टेंट, ये विटामिन इंपॉर्टेंट होता है किसके लिए? हमारे बॉडी के ग्रोथ और अच्छे हेल्थ के लिए ये विटामिन बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इसको किसने इन्वेंट किया था? हॉपकिंस के द्वारा किया था। और जो टर्म विटामिन है वो आपका फंक के द्वारा दिया गया था, ठीक है। तो ये था हमारा विटामिन। आगे बढ़ता है और एक इम्पॉर्टेंट INVENTION है डीएनए। डीएनए यानी डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है आपका? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। डीएनए का आपका फुल फॉर्म रहता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। ये क्या होता है? इस एन एक्चुअली ऑर्गेनिक केमिकल होता है, ऑफ कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल स्ट्रक्चर का बना हुआ होता है एक, ठीक है, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर होता है that is found in all prokaryotic and eukaryotic cell. हर किसी जो भी प्रोकैरियोटिक या यूकैरियोटिक सेल है वहाँ ये जो डीएनए है ये पाया जाता है, ठीक है। प्रोकैरियोटिक वो होता है जिसके अंदर आपका न्यूक्लियस नहीं होता है, एंड यूकैरियोटिक वो होता है जिसके अंदर आपका न्यूक्लियस रहता है, होता है, ठीक है। तो इनमें आपका जो डीएनए है ये पाया जाता है डीएनए, ठीक है। ये क्या है एक्चुअली इन ऑर्गेनिक केमिकल है, केमिकल ऑफ कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूलर का स्ट्रक्चर, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर का है, जो कि आपका प्रोकैरियोटिक या यूकैरियोटिक सेल में पाया जाता है, ठीक है, ऑर्गेनिक केमिकल, ठीक है। एंड इन मनी वायरसेस, ये आपके प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में तो पाए जाते हैं और बहुत सारे वायरस में भी ये आपका डीएनए पाया जाता है, ठीक है। James Watson and Francis Crick discover DNA in 1950। James Watson और फ्रांसिस क्रिक के द्वारा ये डीएनए आपका डिस्कवर किया था कब, 1950 में, ठीक है, डीएनए को। तो आप ये याद रखेंगे कि डीएनए किसने डिस्कवर किया था, जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक के द्वारा। विटामिन्स किसने किया था आपका, हॉपकिंस के द्वारा किया था। और विटामिन जो टर्म है वो किसने इस्तेमाल ये क्वाइन किया था, वो किया था आपका फंक, कैसिमिर फंक के द्वारा किया था 1912 में, ठीक है। तो डीएनए का आपका फुल फॉर्म क्या है, डी ऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। एंड आगे बढ़ते हैं डीडीटी। डीडीटी आपका क्या होता है, डीडीटी किसने आपका ये डिस्कवर किया था, ये आपका पॉल मोलर ने डिस्कवर किया था और ये एक स्विस केमिस्ट था who received the 1948 Nobel Prize. जो 1948 का नोबेल प्राइज़ था वो इनको मिला था पॉल मोलर को, इन फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजी में मिला था, ठीक है। तो इसके बाद है डीडीटी। डीडीटी की अगर बात करें तो was use in the second half of world war, second world war second के सेकंड हाफ में इस्तेमाल किया गया था ये DDT to control malaria and typhoid among civilian and troops. Troops और सिविलियंस के अंदर जो मलेरिया या टाइफाइड्स हो रहे थे उसको कंट्रोल करने के लिए ये डीडीटी का इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। इसको किसने डिस्कवर किया था, पॉल मलर ने, ठीक है। तो, तो आपका डीडीटी का फुल फॉर्म क्या है आपका, di chloro di phenyl tri chloro ethane, ठीक है, di chloro di phenyl tri chloro ethane, ठीक है। ये तो था हमारा डीडीटी। इसके बाद हमारा आता है इंसुलिन। इंसुलिन को किसने इन्वेंट किया था, डिस्कवर किया था आपका, किया था ये सर फ्रेडरिक जी बैट, बैटिंग ने किया था ये आपका इंसुलिन को। आ, तो ये कब फर्स्ट टाइम इस्तेमाल में लाया, ये नाइन एलेवन जनवरी 1922 में फर्स्ट टाइम यूज़ किया गया था। किस लिए, डायबिटिक जो पेशेंट होते हैं उनके ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है, इंसुलिन का इस्तेमाल किया गया था। और किसने इसको डिस्कवर किया था, सर फ्रेडरिक जी बैटिंग ने, ठीक है, अब ये याद रखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पोलियो वैक्सीन, आप लोग ज़्यादातर सब लोगों ने इस के बारे में सुना होगा, पोलियो के बारे में। पोलियो आपने बचपन में पोलियो ड्रॉप्स लिए भी होंगे। तो उससे पहले वैक्सीन होता था। तो वैक्सीन आपका क्या पोलियो वैक्सीन है? फॉर प्रिवेंट पोलियो पोलियो से प्रिवेंट करने के लिए ये पोलियो वैक्सीन बनाया था। An infectious disease of the nervous system. ये पोलियो किस आ, किस तरह का डिजीज़ था? ये डिजीज़ है, ये आपका नर्वस सिस्टम पे इन्फेक्ट करता है, ठीक है। आ, ये इन्फेक्ट करता है तो आपका नर्वस सिस्टम का इन्फेक्ट करने की वजह से आपका पोलियो होता था। तो पोलियो होता है तो पोलियो होता है तो ये पोलियो को बचाने के लिए आपका पोलियो, पोलियो से बचाने के लिए आपका पोलियो वैक्सीन बना हुआ है, ठीक है। ये first first polio vaccine known as first polio vaccine known as inactivated polio virus vaccine जी जिसको I P U I P V भी कहा जाता है, तो या नहीं तो और साल्क वैक्सीन भी कहा जाता है, क्योंकि इसको डेवलप ही डेवलप किया था 1950 में by American physician John Salk के द्वारा आपका जो वैक्सीन है इसको इन्होंने डेवलप किया था, तो इसको साल्क वैक्सीन भी कहा जाता है, ठीक है। 1950 में पोलियो वैक्सीन को किसने किया था? जॉन साल्क ने, ठीक है, जॉन साल्क ने, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं किडनी किडनी मशीन। तो किडनी मशीन आप लोगों ने देखा भी होगा, किडनी मशीन के देखा भी होगा। तो किडनी मशीन फर्स्ट ये डायलाइजर है, देन कॉल्ड आर्टिफिशियल किडनी, जिसको आर्टिफिशियल किडनी भी कहा जाता था। तो वाज बिल्ट इन 1943, इसको 1943 में पहली बार बनाया गया था by Dutch physician, Dutch physician था एक विलियम कोलफ ने, कोलफ के द्वारा बनाया था, विलियम कोलफ के द्वारा बनाया था ये किडनी मशीन को, ठीक है, 1943 में। तो आगे बढ़ते हैं, हार्ट ट्रांसप्लांट, बहुत ही टफ ये ट्रांसप्लांट है ये। तो हार्ट ट्रांसप्लांट आपका first time human heart transplant that have been carried out by South African surgeon था, एक साउथ अफ्रीकन सर्जन, उसके द्वारा पहला ह्यूमन ट्रांसप्लांट हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया था Christina Barnett on third December 1967 को, ठीक है। क्रिस्टीना ब्रेनेट के द्वारा बना इसको फर्स्ट टाइम किया गया था हार्ट ट्रांसप्लांट को थर्ड दिसंबर 1967 में। तो ये तो था हार्ट ट्रांसप्लांट। आगे बढ़ते हैं, फर्स्ट टेस्ट बेबी। तो टेस्ट टेस्ट ट्यूब बेबी भी मतलब ये करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। तो ये फर्स्ट टाइम ऑन 25 जुलाई 1978 को the first test tube baby Louise Brown was born. जो फर्स्ट टेस्ट ट्यूब बेबी कौन था? लुइस ब्राउन। ये बॉर्न हुआ था 25 जुलाई 1978 को, टेस्ट ट्यूब बेबी था ये। एंड इसको Robert Edward and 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 Patrick Step टोय स्टेप टॉय के द्वारा बनाया गया था ये इसको फ़र्स्ट टेस्ट बेबी को। Who collaboratively on the procedure are considered to be the pioneer of in vitro fertilization. Test baby में इन विट्रो फर्टिलाइजेशन होता है। तो आ, इसको फ़र्स्ट टाइम किसने ये किया था? डेवलप किया था Robert Edward and Patrick Steptoe ने। तो ये था लुइस ब्राउन जो था वो फ़र्स्ट टेस्ट बेबी था। तो एंड ये वर्ल्ड का था। तो इंडिया का था आपका कन्नू प्रिया अग्रवाल, ये आपका फ़र्स्ट फ़र्स्ट टेस्ट बेबी था, ठीक है, इंडिया का। तो ये तो था हमारा फ़र्स्ट टेस्ट टेस्ट बेबी के बारे में। तो आगे INVENSION एंड डिस्कवरी में हमारा आता है ब्लड ग्रुप, जो A B O blood group है, इसको डिस्कवर किया गया था किसने? By Australian physician Karl Landsteiner ने आपका ये ब्लड ग्रुप ए बी ओ का डिस्कवर किया था, ए बी ओ को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कार्बन डेटिंग। कार्बन डेटिंग क्या होता है एक्चुअली? कार्बन डेटिंग एक्चुअली होता है refer to a carbon date dating और कार्बन फोर्टीन डेटिंग इसको भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसको कार्बन डेटिंग या कार्बन फोर्टीन डेटिंग भी कहा जाता है। इन इस मेथड, ये एक मेथड होता है जिसके ज़रिए आपका डिटरमाइन करते हैं, निकाला जाता है एज ऑफ एन ऑब्जेक्ट, किसी भी ऑब्जेक्ट का आपका एज निकाला जाता है, उस ऑब्जेक्ट का एज निकाला जाता है जिसमें क्या हो, कुछ ऑर्गेनिक मटेरियल्स हो, by using the property of radio carbon. जो रेडियो कार्बन प्रॉपर्टीज़ होते हैं जो ऑर्गेनिक मटेरियल में, उसके प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके आपका इस कोई भी चीज़ हो जिसमें जो ऑर्गेनिक मटेरियल्स क्या हैं तो उसका आपका क्या पता करता है, इसके ज़रिए आपका एज पता करता है कार्बन डेटिंग के ज़रिए, ठीक है। तो एक carbon radioactive isotope of carbon, इसी के प्रॉपर्टीज कार्बन जो रेडियो कार्बन या कार्बन एक्टिव आइसोटोप्स होते हैं ऑफ ए कार्बन, कार्बन के जो आइसोटोप, उसके ज़रिए से आपका जो डेट ये एज पता करते हैं इसके इस कार्बन डेटिंग के मेथड के ज़रिए, ठीक है। तो इसको, इस मेथड को किसने डेवलप किया था? Develop by Willard Libby. Willard Libby के द्वारा कार्बन डेटिंग को आपका डेवलप किया था, ठीक है। ये आप याद रखना, कार्बन डेटिंग को किसने डेवलप किया था? विलर्ड लिब्बी की। इसके ज़रिए आपका एज जो है वो पता करते हैं, ठीक है। इसको कार्बन फोर्टीन भी, फोर्टीन, कार्बन फोर्टीन डेटिंग भी कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सेल। सेल तो सेल तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सेल क्या होता है? Cell, the cell was first discovered and named by Robert Hooke in 1665 में। जो सेल है उसको फर्स्ट टाइम डिस्कवर किया था किसने? रॉबर्ट हुक ने, और नाम भी सेल रॉबर्ट हुक के द्वारा, cell was first discovered and named by Robert Hooke, discover भी किया था और नाम भी दिया था सेल किसके द्वारा? रॉबर्ट हुक के द्वारा 1665 65 में। तो सेल एक्चुअली क्या होता है, is the smallest unit unit of life. Life का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट माना जाता है सेल को। Cell are often called the building block of life. ये भी क्वेश्चन में भी पूछा जाए कि बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लाइफ किसको कहा जाता है, तो ये आपका सेल को कहा जाता है, ठीक है। Study of cell is called biology, आपका कॉल्ड सेल Biology, आपका सेल की स्टडी को आपका सेल Biology भी कहा जाता है, या नहीं तो सेलुलर Biology या नहीं तो साइटोलॉजी भी कहा जाता है स्टडी ऑफ सेल को, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सेल थ्योरी और एक इम्पोर्टेंट है। सेल थ्योरी को आपका किस, ये सेल थ्योरी आपका एक थ्योरी है। बाय the late 1830s में एक बॉटनिस्ट था जो कि जिनका नाम मैथेस सचलिंडन और एक जोलॉजिस्ट था थियोडर सचवाना सचवान, जिस जिन्होंने प्रपोज किया था क्या एक unified cellular theory. The theory state that, वो थ्योरी क्या बोलता था कि all living things are composed of one or more cell. जो भी लिविंग थिंग्स है वो एक या एक से ज़्यादा सेल के बने हुए हैं। तो the cell is the basic unit of life and new cells arise from existing cell. जो एग्जिस्टिंग सेल है उससे नए सेल्स प्रोड्यूस होते हैं, अराइज होते हैं। तो सेल जो है वो बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है, इस थ्योरी में बताया गया था। तो सेल थ्योरी किसने दिया था? मैथेस सचलिंदन सचलीदन जॉलजी, इनका नाम थोड़ा टफ है। तो जोलॉजिस्ट, एक और जोलॉजिस्ट, ये तो बॉटनिस्ट था, तो उसके साथ साथ जोलॉजिस्ट जोलॉजिस्ट भी था एक थियोडोर सचवन, तो इन्होंने प्रपोज किया था सेल थ्योरी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्लड सर्कुलेशन और एक इम्पॉर्टेंट है ब्लड सर्कुलेशन। आपका ब्लड सर्कुलेशन जो आपके बॉडी में होता है, ये फर्स्ट टाइम आपका किसने डिस्कवर किया था? आपका किया था विलियम हार्वे ने। First time was the first person to correct describe blood circulation in the body. इन्होंने अच्छे से फर्स्ट टाइम डिस्क्राइब किया था कि ब्लड सर्कुलेशन क्या होता है बॉडी में, ये फर्स्ट टाइम इन्होंने किया था। किसने? विलियम हार्वे ने। ब्लड सर्कुलेशन याद रखना है आप। तो he shows that arteries and veins forms a complete circuit. इन्होंने कंप्लीट एक ब्लड सर्कुलेशन का इन्होंने ये दिया था, uh, पूरा दिखा के, मतलब एक इन्होंने शो किया था आर्टरीज और वेंस एक कंप्लीट सर्किट फॉर्म करता है जिसके अंदर से आपका ब्लड सर्कुलेट होता है, ठीक है। तो ये इन्होंने इसी में ही कहा था कि आपके हार्ट से स्टार्ट होता है और रिटर्न हार्ट तक पहुंच जाता है आपका ब्लड सर्कुलेशन, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं वैक्सीनेशन।
तो वैक्सीनेशन का आपका Edward Jenner is considered the founder of vaccinology. तो एडवर्ड जेनर को वैक्सीनोलॉजी का फाउंडर माना जाता है। तो ही invent a method to protect against smallpox in 1796 में uh, इन्होंने एक मेथड प्रोड्यूस किया था uh, किस लिए? To protect against smallpox जो होता है उसको नाइन सेवनटीन नाइन्टी सिक्स में। तो इन्हों को इनको फाउंडर माना जाता है, एडवर्ड जेनर को फाउंडर माना जाता है किसको? वैक्सीनेशन का, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं एंटी एंटीबायोटिक। तो एंटीबायोटिक को आपका अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने डिस्कवर किया था। द फर्स्ट एंटीबायोटिक कौन सा था? पेंसिलिन, पेंसिलिन था, ठीक है। तो the word the word antibiotic was first use by the European American inventor and microbiologist Selman Waksman. इनके द्वारा पहला जो वोट एंटीबायोटिक था उसको इन्होंने क्वाइन किया था, यूज़ किया था सेलमन वैक्समैन ने। और जो एंटीबायोटिक है इसको किसने डिस्कवर किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और फर्स्ट एंटीबायोटिक कौन सा था? पेनिसिलिन था, ठीक है आपका। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगर एंटीबायोटिक की बात करें तो is a medicine which is use for destroying bacteria and curing infection, cure cure infection, sorry cure infection. तो ये एंटीबायोटिक आपका इस्तेमाल किया जाता है, ये मेडिसिन होता है, तो ये आपका इस्तेमाल किया जाता है आ, आपका डिस्ट्रॉय जो बैक्टीरिया होता है उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए आपका इस्तेमाल करते हैं और इन्फेक्शन क्योर करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं एंटीबायोटिक का, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जेमस, ये जेमस आपका क्या है? फर्स्ट एंजाइम माना जाता है। ये was the first enzyme and was first isolated from the yeast cell. Yeast cell से इसको आइसोलेट किया था इन 1897 में by a German chemist name Eduard Butcher Buchner, ठीक है। एडवर्ड बुचनर के द्वारा आपका जो फर्स्ट एंजाइम है जेमन, इसको uh, इन्होंने आइसोलेट किया था यीस्ट सेल से, ठीक है। तो ये फर्स्ट एंजाइम माना जाता है जैमन को। और इन जो एडवर्ड बुचनर है इसको 1907 में नोबेल प्राइज़ मिला था केमिस्ट्री में, ठीक है। तो बात और एक इंपॉर्टेंट है A T P, R T A T P को आपको आपका किसने ये किया था? कैरल लोमान ने डिस्कवर किया था, ठीक है। तो एंड उसको आइसोलेट किया था कहाँ से? Adenosine triphosphate from liver and muscle से। और इसको widely known as intercellular molecules भी इसको मानते हैं, नो जाना जाता है इंटरसेल्यूलर मॉलिक्यूल्स से। That is able to transfer energy, जो कि आपका एनर्जी ट्रांसफ़र करते हैं and is in indispensable in living cell, ठीक है। तो ये था हमारा एटीपी। तो आगे बढ़ते हैं माइक्रोस्कोप। माइक्रोस्कोप की अगर बात करें तो आप लोगों ने देखा भी होगा माइक्रोस्कोप। इसको पहले किसने इन्वेंट किया था? तो इसको इन्वेंट किया था आपका ज़चरे जेंसन ने। तो फर्स्ट कंपाउंड माइक्रोस्कोप इन्होंने ही बनाया था। तो इस an instrument use to see, ये माइक्रोस्कोप क्या होता है? एक्चुअली एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके ज़रिए देखते हैं, क्या देखते हैं, sees object that are too small, जो बहुत ही छोटे होते हैं और जो आपकी अपने मतलब ऐसे ही आंख से दिखाई नहीं देता है, तो वो आपको माइक्रोस्कोप के अंदर दिखाई देता है। आप उस चीज़ को देखने के लिए, उनको देखने के लिए आपका माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ज़चरेन जेंसन के द्वारा इनको, इसको फर्स्ट टाइम बनाया गया था, ठीक है, इन्वेंट किया गया था। तो आपका ग्लाइकोलिसिस, तो ये आपका फर्स्ट टाइम किसने किया था? एम्बेडन और एम्बेडन, ये तीन थे, एम्बेडन, मायराहोप, परनेस, तो इन्हीं के नाम पे ही ये इसको जो ग्लाइकोलिसिस होती है इसको ईएमपी पाथवे भी कहा जाता है, ठीक है। Is the metabolic pathway, ये एक मेटाबॉलिक पाथवे है that covered, that convert glucose into pyruvate and hydrogen. ये इसमें क्या होता है एक्चुअली ग्लूकोज जो होता है उसको वो कन्वर्ट कर देता है पायरुवेट और हाइड्रोजन में, ठीक है, ग्लूकोलिसिस में। तो फ्री एनर्जी रिलीज जो होता है वहाँ से जो आप रिएक्शन मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होता है तो वहाँ से एनर्जी तो रिलीज़ होगा। तो एनर्जी जो रिलीज़ होता है इन द प्रोसेस, इस प्रोसेस में, तो is use for the high energy molecular, तो ये यूज़ करते हैं, यूज़ एंड जो एनर्जी आपका वहाँ से रिलीज़ होता है इस प्रोसेस में, use to form the high energy molecule, जो हाई एनर्जी मॉलिक्यूलर आपके एटीपी जो मैंने पहले हमने बताया था उनको फॉर्म करने के लिए ये आ, मदद करता है। एनएडीएच को आ, ये आ, इसी जो इस एनर्जी की बदौलत ये हाई एनर्जी मॉलिक्यूलर फॉर्म होता है, ठीक है। इसमें जो ग्लूकोसिस प्रोसेस में आपका जो एनर्जी रिलीज़ होता है, ठीक है, वो हेल्प करता है आपका एटीपी और एनएडीएच को फॉर्म करने के लिए, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं गोल गोल्गी बॉडीज़। तो Golgi bodies also known as Golgi complex, या इसको सिंपली आप गोल्गीज भी कहते हैं। ये एक ऑर्गेनेली होता है फाउंड इन मोस्ट यूक्रेटिक जो सेल्स होते हैं तो उसमें पाए जाते हैं ये ऑर्गेनेली। तो इसको डिस्कवर किसने किया था? के, केमिलो गोल्गी ने आपका इसको डिस्कवर किया था फर्स्ट टाइम, ठीक है। गोल्गी बॉडीज़ को केमिलो केमिलो गोल्गीज ने डिस्कवर किया था, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं एचआईवी। तो एचआईवी के क्या होता है? ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस होता है ये, ठीक है। इस a virus that attacks the body, आपको इसी में ही पता चल गया कि ये इम्यून सिस्टम पे अटैक करता है। तो एचआईवी को फ़र्स्ट टाइम किसने डिस्कवर किया था? लक मोंटागेनेसिस ने 1983 में आपका एचआईवी को डिस्कवर किया था। ये एचआईवी अगर फ़र्स्ट इन जो फ़र्स्ट स्टेज पे अगर ट्रीट ना करे तो ये बाद में एड्स की शेप ले लेता है, ठीक है। तो इसके आगे है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस जो हमारे प्लांट्स में प्रिपरेशन ऑफ फूड होता है ये इसी फोटोसिंथेसिस के ज़रिए होता है। तो इसको फर्स्ट टाइम किसने डिस्कवर किया था? तो ये डिस्कवर किया था जैन इन्हीं हाउसेस ने, इन्हीं हाउसेस ने आपका जो फोटोसिंथेसिस है ये आपका डिस्कवर किया था, ठीक है। तो फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, आपके सनलाइट के ज़रिए से आपका जो प्लांट के फूड बनते हैं वो प्रोसीजर होता है ये फोटोसिंथेसिस, ठीक है। ये तो था हमारे INVENSION AND INVENTORS। तो होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.